Sedimentary rocks क्या होते हैं? पहले मैं इसका बेसिक बता देती हूँ। Sedimentary के जो वर्ड है उसमें ही हमें सेडिमेंट कुछ सुनने में लग रहा है। सेडिमेंट क्या होते हैं हम जानते हैं कि कुछ रिवर्स जो होती हैं वो अपने साथ सेडिमेंट्स लेकर आते हैं, यानी कि रिवर जब फ्लो कर रही होती हैं तो रास्ते में जो रॉक्स वगैरह होते हैं धीरे धीरे वो काफ़ी छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाते हैं। ठीक है, ये रॉक का एक पीस है, वो धीरे धीरे करके छोटे छोटे टुकड़ों में क्रैक हो जाता है या टूट जाता है। उसके बाद और भी फाइनर इसके मटेरियल बन जाते हैं धीरे धीरे टूटते टूटते। तो यही हमारे सेडिमेंट्स होते हैं। धीरे धीरे क्या होता है कि नदी जो होती है या कोई भी वाटर बॉडी होती है उसके नीचे क्या होता है, धीरे धीरे ये सेडिमेंट्स इकट्ठा होने लगते हैं। ठीक है, ये सेडिमेंट्स अभी इस तरीके से हैं, इकट्ठा होने लगे। फिर इसके ऊपर हो सकता है कुछ ऑर्गेनिक मैटर आ जाए, प्लांट्स, एनिमल्स, जो डेड एनिमल प्लांट्स होते हैं ये सब यहाँ डिपॉजिट हो जाएं। उसके ऊपर एक और सेडिमेंट की लेयर आ जाए, ठीक है, फिर से इसके ऊपर फिर से इस तरीके से ऑर्गेनिक मटेरियल आए। उसके बाद यहाँ पे धीरे धीरे क्या होगा, जो नीचे वाली लेयर है इस पर प्रेशर जो है, प्रेशर जो है वो इंक्रीज़ होता जाएगा। प्रेशर इंक्रीज़ होगा, ठीक है, धीरे धीरे थोड़ा बहुत टेम्परेचर में भी डिफरेंस आएगा। तो समय के साथ, टाइम के साथ क्या हो जाएगा, ये जो लेयर बाय लेयर जो हमें दिख रहा है धीरे धीरे ये रॉक्स में चेंज हो जाएगा। इसी रॉक, इन्हीं रॉक्स को हम कहते हैं sedimentary rocks, जो कि सेडिमेंट से आ, मिलकर बने होते हैं। अब सेडिमेंट sedimentary rocks जो हैं वो अर्थ पे five percent of earth surface पे हमें मिलते हैं। क्लासिफिकेशन की बात करें तो उन, इनको भी कई सारे बेसिस पे हमने क्लासीफाई किया है। सबसे पहले क्या है, on the basis of nature of sediments. जो सेडिमेंट्स हैं जिनके थ्रू वो sedimentary rocks का फॉर्मेशन हो रहा है उनका नेचर कैसा है। सबसे पहला क्या है, मैकेनिकली फॉर्म्ड और क्लास्टिक रॉक्स। क्लास्टिक रॉक्स क्या होते हैं? ऐसे रॉक्स जो कि क्या होता है कि कोई भी एजेंट है, मैकेनिकल एजेंट है, जैसे कि वाटर, विंड, ग्लेशियर, इनके इम्पैक्ट की वजह से वो डिकम्पोज होते हैं, टूटते हैं। तो इन ऐसे रॉक्स को हम क्या कहते हैं, मैकेनिकली फॉर्म्ड या क्लास्टिक रॉक्स। ऐसे सेडिमेंट्स जिनका फॉर्मेशन किसी मैकेनिकल एजेंट की वजह से हो रहा है। उसके बाद इसमें और भी कई टाइप के हमारे sedimentary rocks आ जाते हैं, जैसे सैंडस्टोन हो गया, किस किस चीज़ से मिलके बना होता है, सैंड, क्वार्ट्स और क्वार्ट्स के ग्रेन से मिलके। दूसरा इसका टाइप है conglomerates, coarser sand grains with pebbles and boulders. तो इसके मेन कंस्टिट्यूएंट ये होते हैं। उसके बाद सी हमारा क्ले रॉक होता है, फाइन ग्रेन्स होते हैं, क्ले से हमें पता ही है कि फाइन होता है। तो क्ले में भी हमारी दो सब कैटेगरी हम देख सकते हैं ग्रेन्स के साइज़ के बेसिस पे। अगर zero point zero three M M से लेके zero point zero zero four M M तक है तो उसको हम सिल्ट कहते हैं। Zero point zero zero four से लेके बियॉन्ड उसके है तो क्लेस कहते हैं। अच्छा, इसको अभी इतना ध्यान देने की क्ले रॉक में आप ये ध्यान रखो कि ये मैकेनिकली फॉर्म या क्लास्टिक रॉक होता है, लेकिन इसको हम फर्दर जब सॉइल वाला पार्ट करेंगे तब करेंगे, उसमें ये ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा।
चौथा इसका पार्ट है शेल। शेल भी क्या होता है, एक तरीके का Sedimentary रॉक होता है। क्या होता है ये? Impure clays with considerable proportion of minerals other than kaolinite. तो क्योलिनाइट एक मिनरल होता है, उसके अलावा बाकी सारे मिनरल्स में बहुत सारे अमाउंट में प्रेजेंट रहते हैं। पांचवा है लॉइस। लॉइस क्या है? Fine grained material deposited by wind on land, poorly stratified, ability to stand vertical cliffs. ये क्या होती है? ये मेनली विंड या विंड की वजह से एजेंट जो है हमारा मैकेनिकल एजेंट विंड इस पे काम करता है और डिपॉजिट हो जाते हैं लैंड पे ये फाइन ग्रेन्ड मटेरियल, इस तरीके से डिपॉजिट हो जाते हैं धीरे धीरे। और स्ट्रेटिफिकेशन इसमें पुअर होता है, स्ट्रेटिफिकेशन हमें देखने को नहीं मिलता और धीरे धीरे करके ये वर्टिकल क्लिफ्स जैसा फॉर्मेशन इस तरीके से कर लेता है सैंडी डिपॉजिट्स, जो कि हमें डेजर्ट एरियाज़ में अक्सर देखने को मिलता है। उसके बाद दूसरी हमारी सब कैटेगरी आ जाती है केमिकली फॉर्म्ड Sedimentary rocks. अभी हमने देखा मैकेनिकली फॉर्म्ड Sedimentary rocks, अब हम देखेंगे केमिकली फॉर्म्ड Sedimentary rocks. ये कब बनेंगे? जब कोई केमिकली एक्टिव एजेंट या वाटर जो है वो कांटेक्ट में आएगा किन्हीं रॉक्स के, कॉन्टिनेंटल रॉक्स के, उनके बीच में कोई हो, होगा हमारा केमिकल रिएक्शन। सॉल्यूबल मटेरियल्स क्या होंगे? सॉल, सॉल, उस सॉल्यूशन में मिलकर रिमूव्ड हो जाएंगे रॉक से। इसका एग्जाम्पल क्या है हमारा? जिप्सम और रॉक सॉल्ट। तीसरा हमारा टाइप आता है organically formed sedimentary rocks. Organically formed मतलब यहाँ हमें समझ में आ रहा है कि किसी ऑर्गेनिक मटेरियल्स के थ्रू ये बना है हमारा rocks. Form due to disintegration and decomposition of sediments by both, यहाँ पे एच होगा, बोथ एनिमल्स एंड प्लांट्स। ठीक है, तो ऐसे प्लांट्स और एनिमल्स के जो मटेरियल होते हैं उनकी वजह से जो डिकम्पोजिशन हो जाता है सेडिमेंट्स का, वो हो जाते हैं हमारे ऑर्गेनिकली फॉर्म Sedimentary rocks. इसका एग्जाम्पल है सबसे पहले कैलकेरियस रॉक्स। कैलकेरियस रॉक्स नाम से ही पता चल रहा है इसमें कैल्शियम या लाइम का जो है बहुत ज़्यादा लार्ज प्रपोर्शन होता है। एग्जाम्पल में लाइमस्टोन या चौक हम कह सकते हैं। दूसरा हमारा क्या है? कार्बोनेशियस रॉक्स। कार्बोनेशियस में क्या है? कार्बन की मात्रा ज़्यादा रहेगी। डायरेक्ट वेजिटेशन ओरिजिन, ठीक है, डायरेक्टली ये कोई वेजिटेशन है किसी जगह पे प्लांट्स और ट्रीज़ वगैरह लगे हुए हैं, उनके थ्रू ही ये बनता है। एग्जाम्पल में हमारे इस कार्बोनेशियस रॉक का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है हमारा कोल। कोल भी क्या है, एक तरीके से कार्बोनेशियस रॉक है, फॉसिल फ्यूल है। उसके बाद अब कोल के भी अलग अलग वैरायटीज़ होती हैं, जैसे कि पीट, लिग्नाइट, बिट्यूमिनस और एंथ्रासाइट। पीट जो होता है वो सबसे लोएस्ट क्वालिटी का कोल होता है, इसमें मॉइस्चर कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है, और एंथ्रासाइट सबसे बेस्ट क्वालिटी का कोल होता है। इस फिगर में आप देख सकते हो यहाँ पे कोल की फॉर्मेशन वो दिखाया गया है। जैसे कोई स्वैम्प इन्वायरमेंट है, ठीक है, दलदली इलाका है, वहाँ क्या होता है जब भी कोई प्लांट रिमेन जो है वो डेड हो जाता है तो वो डिपॉजिट हो जाता है ग्राउंड पे। धीरे धीरे वो जब डिकम्पोज हो जाता है तो पीट बन जाता है। पीट क्या है? ऑर्गेनिक मटेरियल है, साथ ही साथ उसमें मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है।
उसके बाद फर्दर इसका और ज़्यादा लेयर्स पड़ती जाएंगी पड़ती जाएंगी तो नीचे वाली लेयर में थोड़ा थोड़ा कॉम्पैक्शन होना शुरू हो जाता है। इसमें कंपैरेटिवली इसके कम मॉइस्चर होता है और इसको हम कहते हैं लिग्नाइट। उसके बाद और भी ज़्यादा जब ब्यूरियल होता जाएगा तो और भी डीपर लेयर्स में हमें बिट्यूमिनस देखने को मिलता है। ये सॉफ्ट होता है लेकिन इसमें मॉइस्चर कंटेंट और भी कम होता है और ये थोड़ा मीडियम क्वालिटी का कोल होता है। फिर फर्दर इसमें मेटामॉर्फिज्म हो जाता है और भी प्रेशर और टेम्परेचर की वजह से धीरे धीरे ये एंथ्रासाइट बन जाता है, जो कि हार्ड कोल है हमारा और सबसे बेस्ट क्वालिटी का कोल है। उसके बाद इसी में कैटेगरी में आ जाता है हमारा जो ऑर्गेनिकली फॉर्म्ड है siliceous rocks. Dominance of silica content, aggregation and compaction of wastage derived from sponge, radiolarian etcetera. Example इसका गीजराइट, मतलब ऐसे जो हमारे एनिमल्स होते हैं स्पॉन्ज वगैरह हो गया ये सब, तो इन सब के जो वेस्ट निकलता है या इनकी डेड बॉडीज़ होती हैं उनका जब कॉम्पैक्शन हो जाता है तो हमें सिलीशियस रॉक्स मिलते हैं और इसमें सिलिका कंटेंट ज़्यादा होता है। एग्जाम्पल में हो गया गीजराइट। अब हमने सॉइल्स को कई कैटेगरीज में बांटा है on the basis of transporting agent, यानी कि उस रॉक के जो सेडिमेंट्स हैं उन, उनका ट्रांसपोर्टेशन किस एजेंट के थ्रू हुआ है। सबसे पहला है हमारा argillaceous rocks. Aqueous rocks form in water, dominance of clay, soft and impervious. Argillaceous rocks वो होते हैं sedimentary rocks जो कि एक्वियस एनवायरनमेंट में बनते हैं, यानी जहाँ पे वाटर की प्रेजेंस होती है और जहाँ वाटर कंटेंट ज़्यादा होगा तो क्ले मटेरियल ज़्यादा फॉर्म होता है। सॉफ्ट होते हैं ऐसे रॉक्स और इम्परवियस होते हैं, यानी कि वाटर जो पोरोसिटी होती है वो बहुत कम होती है। हमें ये पहले हम अभी सॉइल सॉइल वाले लेक्चर में भी देखेंगे कि जो क्ले होता है उसमें सबसे कम पोरोसिटी होती है, इम्परवियस रॉक्स होते हैं ये। उसके बाद हमारा दूसरा आ जाता है एओलियन। एओलियन का मतलब होता है विंड एजेंट यहाँ पे वर्क कर रहा है। ऐसे जो रॉक्स होते हैं उन, उनमें हमें लेयर्स देखने को नहीं मिलती, जो कि हमने पहले भी देखा लोएस जो है नर्मदा वैली में इंडिया में ये इस टाइप के रॉक्स पाए जाते हैं। उसके बाद तीसरा है ग्लेशियल, जो कि नाम से ही पता चल रहा है कि इनका फॉर्मेशन होता है हमारा ग्लेशियर्स की वजह से। चार टाइप के होते हैं, lateral moraines, medial moraines, ground moraines and terminal moraines. बस हमें इसके भी टर्म्स याद रखने हैं कि ग्लेशियर्स क्या होते हैं, एओलियन क्या होते हैं, ग्लेशियल क्या होते हैं, इतना। अब हम नेक्स्ट आ जा रहे हैं हमारे metamorphic rocks पे, ये इंपॉर्टेंट है हमारा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि metamorphic rocks क्या होते हैं, कौन-कौन से एजेंट्स होते हैं जो कि मेटामॉर्फिज्म में हेल्प करते हैं। मेटामॉर्फिज्म एक्चुअली ये प्रोसेस है जिसकी वजह से चाहे sedimentary rocks हो चाहे तो इग्नियस रॉक रॉक हो, इन दोनों ही रॉक्स में क्या हो जाता है, टेम्परेचर और प्रेशर की वजह से कुछ चेंजेस हो जाते हैं।
मान लिया इन दोनों रॉक्स में कोई क्रिस्टल प्रेजेंट हैं, मिनरल्स प्रेजेंट हैं, तो उन सब का रिक्रिस्टलाइजेशन हो जाता है, रीअरेंजमेंट हो जाता है, जिसकी वजह से हमें नए टाइप के रॉक्स देखने को मिलते हैं, जिनको हम कहते हैं metamorphic rocks. तो ये और कुछ नहीं है, बाकी जो दोनों टाइप के रॉक्स हैं इन्हीं के ऊपर कुछ एजेंट वर्क करते हैं, जिसकी वजह से हमें ये न्यू टाइप के रॉक्स देखने को मिलते हैं। अब ये एजेंट्स क्या हैं, एक करके देख लेते हैं। सबसे पहला एजेंट है हमारा हीट, यानी कि टेम्परेचर। हीट क्या करता है? It accelerates chemical reaction, leads to recrystallization of existing minerals and formation of new minerals. Example इसका क्या है? लाइमस्टोन है, जैसे कि वो जब हीट का एक्शन होता है इस पर तो मार्बल में कन्वर्ट हो जाता है, लाइमस्टोन मार्बल में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस दौरान कोई भी हमें मेल्टिंग देखने को नहीं मिलती। हम ये सोचें कि टेम्परेचर की वजह से मेल्ट हो जाएगा रॉक, उसके बाद फिर उसमें कुछ चेंजेस आएंगे, तो ऐसा नहीं होता। सिर्फ मिनरल या टेक्सचरल चेंज आ जाता है। हो सकता है कि हीट की वजह से कोई पर्टिकुलर मिनरल जो है उसका फॉर्म चेंज हो जाए, वो कोई दूसरे मिनरल में कन्वर्ट हो जाए, तो बस ये चेंजेस आ जाते हैं। Some rocks are not stable at higher temperature because of so much water and break down to form new minerals. ठीक है, कुछ रॉक्स ऐसे भी होते हैं जो हायर टेम्परेचर की के दौरान स्टेबिलिटी उनमें नहीं रहती और टूट के वो नए टाइप के मिनरल्स बना लेते हैं, जैसे क्ले हमारा माइका में कन्वर्ट हो जाता है। इसका एक, इसको हम कॉन्टैक्ट मेटामॉर्फिज्म भी कह सकते हैं। कॉन्टैक्ट मेटामॉर्फिज्म का मतलब जब कोई रॉक डायरेक्टली कॉन्टैक्ट में आ रहा है हीटिंग एजेंट के, तो हम उसे कॉन्टैक्ट मेटामॉर्फिज्म कहते हैं। अभी हम आगे भी इसको और अच्छे से समझेंगे। दूसरा एजेंट हमारा प्रेशर का आ जाता है, जो कि हमने डिस्कस किया ही है कि प्रेशर की वजह से भी टेक्सचरल चेंज आ सकता है। तीसरा हमारा एजेंट है केमिकल एजेंट। केमिकल एजेंट में सबसे ज़्यादा जो प्रीडोमिनेंट है वाटर एक्ट करता है। वाटर में ही हो सकता है कुछ और हमारे केमिकल्स डिज़ोल्व हों जो कि रॉक्स के ऊपर एक्ट करते हैं और फर्दर मेटामॉर्फिज्म में हेल्प करते हैं। अब इस चार्ट में आप देख सकते हो शेल का दिखाया है कि धीरे धीरे इधर इस तरफ जैसे जैसे हम जा रहे हैं प्रेशर इंक्रीज़ हो रहा है, टेम्परेचर इंक्रीज़ हो रहा है और किस तरीके से हमें मेटामॉर्फिज्म होता जा रहा है। यहाँ पे शेल था, फिर स्लेट बना, सिस्ट बना, निस बना, फिर मैग्नेटाइट बन गया। उसके बाद ये सबसे हाईएस्ट ग्रेड का metamorphic रॉक है, यहाँ पे लोएस्ट ग्रेड का है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा शेल हम जानते हैं कि sedimentary rocks होता है। तो शेल से ही जब टेम्परेचर प्रेशर इंक्रीज़ होता है, सबसे पहली स्टेज आती है स्लेट बनता है, फिर सिस्ट बनता है फर्दर टेम्परेचर और प्रेशर के इंक्रीज से, उसके बाद फिर नीस और मैग मैग्नेटाइट बन जाता है। सबसे हाईएस्ट ग्रेड का ये रॉक होता है, जो कि हमें पहले जो ओरिजिनल क्या था शेल था, उससे हमें ये ग्रेड्स देखने को मिले।
अब हम, अ, अगर हम metamorphic rocks के भी टाइप्स की बात करें तो इनको भी कई बेसिस पे हमने क्लासीफाई किया है। सबसे पहला बेसिस है on the, um, basis of place of occurrence, कहाँ पे अकर हो रहा है। इसमें दो फर्दर सब टाइप्स होते हैं, कॉन्टैक्ट मेटामॉर्फिज्म और रीजनल मेटामॉर्फिज्म। इसको हम डायनामिक मेटामॉर्फिज्म भी कहते हैं। अब हमें पता है कि जो प्राइमरी रॉक्स होते हैं, यानी कि हमारे इग्नियस रॉक्स, वो कहाँ होते हैं, वॉल्केनो से इनका फॉर्मेशन होता है। वॉ-, वॉल्केनो से जो है लावा बाहर आता है, ऐसे इस तरीके से स्प्रेड हो जाता है आसपास, और यहाँ से हमें इग्नियस रॉक्स मिल-, देखने को मिलते हैं। अब फर्दर क्या होगा, जब कई सालों तक इस तरीके से लावा बाहर आता रहेगा, जो नीचे की लेयर्स हैं उनमें क्या होंगे, रॉक्स बन गए होंगे, ठंड कूल डाउन होके रॉक्स हमारे इग्नियस रॉक बन गए। फर्दर जब लावा बाहर आएगा तो क्या होगा, हीट के कांटेक्ट में आएगा, ठीक है, लावा के साथ हीट आ रहा है, टेम्परेचर इंक्रीज़ हो रहा है, प्रेशर भी इंक्रीज़ हो रहा है, तो नीचे के जो इग्नियस रॉक हैं वो इस हीट के डायरेक्ट कांटेक्ट में आएंगे और उनका रीमिनरलाइजेशन और रिक्रिस्टलाइजेशन हो जाएगा, जिससे कि वो metamorphic rocks में चेंज हो जाएंगे। तो ऐसे, अ, मेटामॉर्फिज्म को हम कॉन्टैक्ट मेटामॉर्फिज्म कहते हैं। एग्जाम्पल क्या है, लाइमस्टोन से मार्बल का बनना। Mineral composition of surrounding rock is altered due to high temperature of ascending magma. तो सराउंडिंग जो रॉक्स हैं उनका मिनरल कंपोजिशन जो है वो ऑल्टर हो जाता है due to high temperature of ascending magma, magma और लावा के हाई टेम्परेचर की वजह से। दूसरा इसका सब टाइप है regional metamorphism. Regional metamorphism direct contact में नहीं आता हीट के, लेकिन उस पर हीट का इफेक्ट पड़ता है। मान लिया यहाँ पे वॉल्केनो फ्लो हो रहा है, इधर कोई एरिया है जहाँ जो इससे थोड़ा सा डिस्टेंस पे है, ये क्या होगा एरिया डायरेक्ट हीट के कांटेक्ट में नहीं आ रहा, लेकिन लेयर बाय लेयर यहाँ तक भी आ रही हैं और धीरे-धीरे यहाँ पे भी प्रेशर और हीट का इफेक्ट होगा, जिसकी वजह से हमें रीजनल मेटामॉर्फिज्म देखने को मिलेगा इस वॉल्केनो के आसपास के रीजन्स में। उसके बाद हमने दूसरा हमारा क्लासिफिकेशन है on the basis of foliation और स्ट्रक्चर। फोलिएशन का क्या मतलब होता है, एक तरीके से लेयरिंग ही होती है, पैरेलल लेयर्स हमें देखने को मिलते हैं, तो जिनमें लेयर्स देखने को मिलते हैं ऐसे metamorphic rocks को हम फोलिएटेड रॉक्स कहते हैं। जैसे ग्रेनाइट रॉक जो है हमारा वो नीस रॉक्स में चेंज हो जाता है। उसके बाद इसमें भी हमारे कई सारे टाइप हैं, जैसे स्लेट है, स्लेट हमारा शेल से बन रहा है जिसमें फाइन ग्रेन्ड माइका के फ्लेक्स होते हैं हमें देखने को मिलते हैं। सिस्ट होता है स्प्लिट इनटू थिन फ्लेक्स और स्लैब्स, इसमें मस्कोवाइट और बायोटाइट मिनरल्स हमें देखने को मिलते हैं। नीज होता है जिसमें फेल्डस्पार, क्वार्ट्जाइट, मस्कोवाइट, बायोटाइट और हॉर्नब्लेंड हमें देखने को मिलते हैं ये सारे मिनरल्स। दूसरी कैटेगरी है इसमें non foliated rocks. Non foliated rocks are formed under constant pressure but A minimum deformation takes place. ठीक है, तो इसमें डिफॉर्मेशन जो होता है वो मिनिमम होता है, जिस वजह से हमें कोई भी लेयर देखने को नहीं मिलती। जैसे कि मार्बल है जो कि लाइमस्टोन से बनता है, क्वार्ट्जाइट है, ये दो एग्जाम्पल हैं इसके। उसके बाद आज हमारा ये यहीं ख़त्म होता है रॉक्स वाला पार्ट, और हम आगे भी ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो हैं हमारे नेट एग्ज़ाम के लिए आने वाले, उसके लिए हम इस तरीके से करते रहेंगे। Thank you.